नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि AFC पाउडर का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, AFC पाउडर को कैसे लगाना चाहिए, और AFC पाउडर की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस इफेक्स करेंगे कि AFC पाउडर को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, AFC पाउडर एक और गर्दन की तवचा पर छोटे छोटे दाने हो जाते हैं, जिन में बहुत तेज जलन व खुजली होती हैं। इसके अलावा तवचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर तवचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और तवचा में जख्म आदी लक्षन दिखाई देने लगते हैं। इसलिए जांगो के फंगल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए भी डॉक्तर एफसी पाउडर को लगाने की सला दे सकते हैं। AFC powder तवचा के fungal infection को ठीक करके तवचा में जलन, खुजली और तवचा के rashes को ठीक करने में मदद करता है। अब हम discuss करेंगे की AFC powder को कैसे लगाना recommended होता है। ज़्यादातर व्यक्तियों को Dr. AFC powder को प्रभावित एरिया पर दिन में दो से लेकर तीन बार लगाने की सला देते हैं। डॉक्तर AFC पाउडर को दो सब्ता से लेकर चार सब्ता तक लगातार लगाने की सला दे सकते हैं। AFC पाउडर को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए, ताकि इनफेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की AFC पाउडर की वज़ा से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में AFC पाउडर की वज़ा से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को AFC पाउडर को लगाने के बाद तवचा में बहुत तेज खुजली, जलन, तवचा पर सूजन, तवचा पर रैडनेस, तवचा पर रैशेस या तवचा पर छाले होना और तवचा पर सुई चुबने जैसी समवेदना ज्यादा होती है। या ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है। तो ये लक्षन AFC पाउडर की वज़स से एलर्जी होने पर भी हो सकते हैं। यदि आपको AFC पाउडर को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की AFC पाउडर को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। फंदल इंफेक्शन एक व्यक्ती से दूसरे व्यक्ती को फैल सकता है। इसलिए जब तक फंदल इंफेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए। तब तक संक्रमित व्यक्ती के कपडों और शारिरिक संपर्क में आने से बचना चाहिए। AFC पाउडर को आख, नाख, मुह और वजाइना के अंदर लगाना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए AFC पाउडर को आख, नाख, मुह और वजाइना के अंदर नहीं लगाना चाहिए. अगर आपको AFC पाउडर को पैरों में लगाना है, तो AFC पाउडर को पैरों में लगाने से पहले आपको अपने पैरों वहाथों को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए. और उसके बा इसलिए डॉक्टर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को AFC पाउडर को लगाने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका AFC पाउडर से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।